बीदर डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किए गए वुशु स्टेट चैंपियनशिप कंपटीशन में Gulbarga शहर से एक मुस्लिम हिजाबी लड़की ने गोल्ड मेडल जीतकर पूरे Gulbarga डिस्ट्रिक्ट का नाम रोशन कर दिया है। वुशु एक चाइनीज किक बॉक्सिंग कंपटीशन है जो बेहद डेंजर और जानलेवा माना जाता है। Gulbarga शहर से इस कंपटीशन में एक्शन डोजो से एक लड़की और तीन लड़कों ने पार्टिसिपेट कर जीत हासिल की है। 44 केजी वेट कैटेगरी में सैयदा शिरीन सुल्ताना नामी एक हिजाबी लड़की ने वुशु कर्नाटका स्टेट कंपटीशन में जीत कर गोल्ड मेडल हासिल किया है और 65 केजी कैटेगरी में मोहम्मद तौकीर जुनेदी और 70 केजी में आमिर हुसैन ने ब्रोंज मेडल हासिल किया है और 52 केजी कैटेगरी में फरदीन खान को रनर अप सर्टिफिकेट मिली है। ये सभी Gulbarga शहर में मौजूद एक्शन डोजो के मास्टर रहीम गौरी के अंडर ट्रेन हुए स्टूडेंट हैं जो काफ़ी मेहनत और जुनून के साथ आज ये जीत हासिल किए हैं। रहीम गौरी Gulbarga शहर में पिछले 12 साल से एक्शन डोजो के नाम से मार्शल आर्ट ट्रेनिंग देते आ रहे हैं। सैयदा शिरीन सुल्ताना साल 2021 में साउथ कोरियन टाइकोंडो कोकियोन यूनिवर्सिटी से इंटरनेशनल ब्लैक बेल्ट हासिल किया है। फिलहाल बीदर डिस्ट्रिक्ट में हुए वुशु कर्नाटका स्टेट कंपटीशन में गोल्ड मेडल जीतने पर सैयदा शिरीन सुल्ताना को खेलो इंडिया के लिए सेलेक्ट किया गया है। Gulbarga शहर में एक्शन डोजो से रहीम गौरियन टीम की मेहनत और सैयदा शिरीन सुल्ताना, मोहम्मद तौकीर जुनेदी, आमिर हुसैन, फरदीन खान और इनके जैसे दीगर स्टूडेंट्स की मेहनत और लगन है जो आज ये स्टूडेंट्स कंपटीशन जीत कर Gulbarga शहर का नाम रोशन किए हैं।
Myself Syeda Shirin Sultana and I am a female instructor in Action Dojo जहाँ पे मैं ज़ोहरा हॉस्टल में मेरी क्लास चलती है, वहाँ पे गर्ल्स को ट्रेनिंग देती हूँ मैं। और फ़िलहाल में टूर्नामेंट हुआ वुशु का 29 दिसंबर को। वहाँ पे मैंने गोल्ड मेडल हासिल किया है। मैं फ़र्स्ट टाइम पार्टिसिपेट की थी वहाँ पे और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। मैं बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी कि मैं मैच कैसा खेलूँगी। फ़र्स्ट टाइम मैं टूर्नामेंट पार्टिसिपेट कर रही थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मास्टर मेरे साथ थे और जो भी पार्टिसिपेंट्स गए थे, जो भी मेरे कलीग्स हैं, उन्होंने मेरे को बहुत सपोर्ट किया, उन्होंने हिम्मत दी, उन्होंने सही गाइड किया, तो ये आज ये गोल्ड मेडल मेरे हाथ में है। मैं गोल्ड मेडल हासिल की हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्राउड फील हो रहा है कि मैं गोल्ड मेडल लेके आई। मैं मेरे को ख़ुद पे भरोसा नहीं था, लेकिन मेरे मास्टर को, मेरे पेरेंट्स को, मेरी फैमिली को बहुत भरोसा था मेरे पे कि मैं आ, कुछ भी करूँ कि जीत के आती हूँ। ये नहीं कि गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज़ कुछ भी, इतना इनको भरोसा था कि मैं कुछ भी करूँ लेकिन जीत के आती हूँ बोल के, ऐसा था उनको। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लग रहा गोल्ड मेडल लेके आके। पूरे Gulbarga डिस्ट्रिक्ट में मैं फ़र्स्ट फीमेल गर्ल हूँ जो गोल्ड मेडल लेके आई हूँ, वो भी वुशु टूर्नामेंट में। ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए।
अल्हम्दुलिल्लाह 2023 का एक्शन डोजो का एक और अचीवमेंट है। आ, हाल ही में 29 दिसंबर बीदर में जो है वुशु का स्टेट टूर्नामेंट हुआ था, जिसमें हमारे यहाँ से Gulbarga डिस्ट्रिक्ट से चार प्लेयर्स पार्टिसिपेट करे थे, जिसमें एक लड़की थी जिनका गोल्ड मेडल हुआ और दो लड़कों का ब्रॉन्ज मेडल हुआ है और एक लड़के का जो है रनर अप सर्टिफिकेट है। अल्हम्दुलिल्लाह एक लड़की जिनका गोल्ड मेडल हुआ है उनका अभी रिसेंटली खेलो इंडिया में सिलेक्शन हुआ है, जो कि Gulbarga के लिए बहुत बड़ी बात है।
जो वुशु का गोल्ड मेडल अभी जो लड़की को मिला है वो जो है Gulbarga डिस्ट्रिक्ट का सबसे पहला गोल्ड मेडल है जो लड़की ने हासिल किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह उससे बड़ी बात यह है कि वुशु जो कि एक चाइनीज़ किक बॉक्सिंग है, जो कि एक तरह से डेडली गेम है, उस गेम में एक मुसलमान लड़की ने जो है गोल्ड मेडल हासिल करके जो है दूसरों के लिए मिसाल कायम की है। इस मुकाम पे जाके खेलना, स्टेट लेवल जीतना, ये आम लोगों की बात नहीं है, ये इसके लिए जुनूनी होना पड़ता। तो इसके लिए बेस जो है वो सही होना पड़ता, जैसे कि पेरेंट्स अपने बच्चों को सही रास्ता दिखाना, इंस्टेड ऑफ उनके हाथ में फ़ोन थमाने के जो है क्रिकेट का बैट बॉल थमा देना या फिर बॉक्सिंग के ग्लव्स थमा देना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज हम लोग क्या किए हुए हैं, वो, वो उनका जब वक्त जो है खिलौनों में खिलौनों में जो उनको देना है, जो खिलौने उनके हाथ में देना है, उस वक्त उनके हाथ में फ़ोन दे दिए ऐसे। सबसे पहली चीज़ बेस उनका अगर सही हुआ तो बाकी सब चीज़ें सही होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो लड़की गोल्ड मेडल मारी है, ये उनकी पहली अचीवमेंट नहीं है। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह एक दौर के कराटे के नेशनल प्लेयर रह चुके सो हैं और जो है ताइक्वांडो के नेशनल प्लेयर रह चुके सो हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जूडो के स्टेट प्लेयर रह चुके सो हैं और अभी अल्हम्दुलिल्लाह पूरा गेम पूरी तरह से चेंज करके अभी वुशु में गोल्ड मेडल हासिल किए हैं और वो भी एक state player, state gold medalist रह चुके हैं उन्होंने। तो ये कोई आम बात नहीं है, ये कोई एक दिन या दो दिन में होने वाली बात नहीं है, इसके लिए सालों लग जाते। आ, मेरे को तो ठीक से याद नहीं है, शायद उन्होंने आठ दस साल की उनकी मेहनत है जो आज उनका ये अचीवमेंट है। तो मैं बस यही कहना चाहूँगा कि ये सिर्फ एक जो है प्लेयर से नहीं होता, उसके साथ जो उनकी पूरी टीम रहती है, जैसा उनकी फैमिली, फ्रेंड सर्कल, स्कूल, उन्होंने किस तरह किस तरह के लोगों के साथ उठते बैठते, ये सब मायने रखता। इन सब चीज़ों को जो है पेरेंट्स को और टीचर्स को ख्याल रखना ज़रूरी है। अगर हम चाहते कि चेंज आना है, रेवोल्यूशन आना है, आजकल के बच्चे फ़ोन छोड़ के जो है जो है एक्चुअल एक्चुअल फिजिकल गेम में इन्वॉल्व होना है, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों के हाथ से फ़ोन छीन के एक फ़िज़िकल गेम प्ले उनके हाथ में देना ज़रूरी है। आ, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं काफ़ी सारी चीज़ें देखा हूँ। जब भी हम बोलते हैं कि सुबह क्लास को वगैरह, तो बोलते हैं कि उतनी दूर लाके छोड़ने नहीं होता, टाइम नहीं है हमारे पास, दुकान खुलने जाना रहता, कारोबार देखना रहता। हम अगर आज अपने बच्चों को टाइम नहीं देंगे तो वो फ्यूचर में हमारा सबसे बड़ा लॉस था, पेरेंट्स का सबसे बड़ा लॉस है वो। बच्चे का कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, उन्होंने कहीं ना कहीं कोई ना कोई ट्रैक पकड़ लेते हैं, लेकिन जो है पेरेंट्स का लॉस हो जाता। काफ़ी सारे लोग पेरेंट्स ये भी बोलते हैं कि जो है खेलने कूदने से जो है पढ़ाई पे इफेक्ट होता, जो है एजुकेशन उनका ख़राब हो जाता। बट मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो बच्चे स्पोर्ट्स में हैं, जो बच्चे स्पोर्ट्स खेलते हैं, उन्होंने जो टॉपर हैं स्कूल के, उनसे ज़्यादा होशियार हैं। उनका माइंड ट्रिगर्ड रहता है, उनके सेंसर्स हमेशा एक्टिवेटेड रहते हैं। उन्होंने शायद बुक के चीज़ें आपको ठीक से नहीं बोल सकते, लेकिन सिचुएशन पे कोई भी आप उनको सिचुएशन दे दो, उन्होंने उसको जो है पूरा कर लेते हैं, रिएक्ट कर लेते हैं इमीडिएट। तो जो लोग ये बोलते हैं कि खेलने कूदने से जो है <clears throat> फिज़िकल एक्टिविटी करने से एजुकेशन पे इफेक्ट होता, जो लोग ये बोलते हैं वो लोग पूरी तरह से गलत हैं। स्पोर्ट्स भी होना ज़रूरी है, फिज़िकल एक्टिविटी के साथ स्टडीज़ भी होना ज़रूरी है, स्टडीज़ के साथ फिज़िकल एक्टिविटी भी होना ज़रूरी है।
हाल ही में 29 दिसंबर को wushu kick boxing Chinese kick boxing का एक इवेंट हुआ था, जिसमें हमारे gulbarga से चार लोग पार्टिसिपेट किए थे, जिसमें मैं भी एक था। सीनियर कैटेगरी में मैंने पार्टिसिपेट किया और जिसमें मैंने ब्रॉन्ज़ मेडल हासिल किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रिंग का जो एक्सपीरियंस है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को बहुत मोटिवेट किया, क्योंकि रिंग में जाने के बाद आप जो फील करते वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे को वो महसूस हुआ कि आप दोबारा से उठकर ब्रॉन्ज से जर्नी स्टार्ट कर कर गोल्ड तक जाना और गोल्ड से जर्नी स्टार्ट कर कर और लेवल्स और प्रो में एमेचर का जैसी करियर है बनने के बाद प्रो में खेलने का, वो जो एक मेंटल स्टेज है चैम्पियन का, वो मेंटल स्टेज में मैं अल्हम्दुलिल्लाह जाने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरा नाम आमिर हुसैन है और मैं एक्शन डोजो का एक कोच हूँ, जिसमें मेरी भी एक पर्सनल क्लास चलती Peace Islamic International School Azadpur road पर मैं ख़ुद पर्सनली ट्रेनिंग देता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद तौक़ीर जुनैदी है। 29 दिसंबर को हम लोग बीदर गए थे वुशु टूर्नामेंट के लिए और वहाँ पे हम लोग ने फ़ाइट की। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो वुशु टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया था उसमें मेरा थर्ड प्लेस आया है, ब्रॉन्ज़ मेडल मैंने हासिल किया है। और जो है फर्स्ट फाइट की है मैंने, उसमें उसमें जीत गया और सेकेंड राउंड में जो है सेमीफाइनल तक आकर ब्रॉन्ज़ मेडल ले लिया। इससे पहले भी कराटे और ताइक्वांडो के टूर्नामेंट्स खेल चुका हूँ। ये मेरा वुशु का पहला टूर्नामेंट था। इंशाल्लाह अभी तो मैं gulbarga डिस्ट्रिक्ट के लिए ब्रॉन्ज़ मेडल लाया हूँ। इंशाल्लाह फिर आगे आगे जो है मैं आगे कोशिश करूँगा कि जो है gulbarga को गोल्ड लाने की कोशिश करूँगा।